हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Anuradha और आप देख रहे हैं Anuradha Care चैनल। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ईयरली Pregnancy में यानी कि Pregnancy के शुरुआती दिनों में या फिर थ्रू आउट द Pregnancy यानी कि Pregnancy के पूरे नौ महीने में आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए और क्या-क्या mistakes आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। सो, पहला जो सावधानी है आपको बरतनी है वो है कि अगर आप टू व्हीलर यूज़ कर रहे हैं, जनरली बहुत सारे वर्किंग वोमेन है जो टू व्हीलर यूज़ करते हैं, तो आप पूरे Pregnancy में टू व्हीलर्स तो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो पूरे सावधानी के साथ आपको यूज़ करना है और उसका स्पीड बहुत स्लो रखना है। आपको ट्वेंटी से लेकर थर्टी किलोमीटर इसके अंदर ही ड्राइव करना है और जर्किंग वाला रोड या फिर हम्प्स वाला रोड उसमें भी थोड़ा सावधानियाँ बरतनी चाहिए, क्योंकि जर्किंग या फिर हम्प्स वगैरह रोड में अगर बैक पेन या फिर एब्डोमेन पेन हो जाता है तो आपको ब्लीडिंग भी शुरू हो सकता है। दूसरा जो mistakes आपको अवॉइड करना है वो है पूरे Pregnancy में आपको भारी वजन बिल्कुल भी नहीं उठाना चाहिए, यानी कि दस से लेकर पंद्रह किलो से ज़्यादा वजन आपको बिल्कुल भी नहीं उठाना चाहिए। अगर आप भारी वजन उठाते हैं तो आपकी यूटेरस या फिर बच्चेदानी में प्रेशर पड़ सकता है और आपको ब्लीडिंग भी शुरू हो सकता है। तीसरा जो सावधानी आपको बरतनी है या फिर जो mistakes जो अवॉइड करना है वो है कि जब भी आपको कुछ चीज़ें उठाना होता है तो डायरेक्टली तुरंत ही बेंड ना होकर अपने नी के बल पर ही बेंड होइए, धीरे धीरे बेंड होइए। तुरंत बेंड होने से अचानक से आपके यूटेरस पर थोड़ा सा जर्किंग का जर्किंग लगता है जो कि बच्चे के लिए बहुत ही अनकंफर्टेबल होता है। चौथा जो सावधानी आपको बरतनी है वो है थ्रू आउट द Pregnancy आपको कॉफ़ी बिल्कुल भी नहीं पीना है, क्योंकि कॉफ़ी एक वासो कंस्ट्रक्टर होता है जो कि आपके यूटेरस तक ऑक्सीजन और ब्लड सप्लाई को कम कर देता है और कॉफ़ी में कैफीन भी होता है जो कि आपके लिए और आपके बच्चे के लिए बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है। आप Pregnancy में चाय पी सकते हैं, दिन में एक कप चाय आप ले सकते हैं। इसके साथ साथ आप ग्रीन टी भी या फिर हर्बल टी भी आप ले सकते हैं। और एक बात है आपको यहाँ का ध्यान रखना है कि अगर आप जूस पीते हैं तो हमेशा ही फ्रेश जूस ही पिए, घर का बना हुआ जूस पिए। जो मार्केट में जो पैकेज्ड वाला जूस मिलता है वो सब जूस को अवॉइड कीजिए, क्योंकि उसमें बहुत सारे अमाउंट में शुगर और प्रिजर्वेटिव होते हैं जो कि आपके बच्चे के लिए बिल्कुल भी हानिकारक है। पांचवा जो सावधानी आपको बरतनी है वो है कि ईयरली Pregnancy में आपको रॉ पपैया बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। आप चाहे तो जो पका हुआ पपीता यानी कि जो येलो कलर का पपीता वो खा सकते हैं। इसके बारे में मैंने एक सेपरेटली एक वीडियो भी बनाया है, क्योंकि अगर रॉ पपैया आप खाते हैं तो भी अबॉर्शन हो सकता है, ये एक अबोरिफेशिएंट यानी कि गर्भपात का कारण बन सकता है। अगर आप पहले से तंबाकू लेते हैं या फिर स्मोकिंग करते हैं या फिर ड्रिंकिंग करते हैं तो Pregnancy में आपको बिल्कुल भी ये सब क्विट करना होगा या फिर छोड़ना होगा, क्योंकि किसी भी प्रकार का मादक पदार्थ या फिर तंबाकू आपके लिए और आपके गर्भस्थ शिशु के लिए हानिकारक होता है। तो सॉफ्ट ड्रिंक्स यानी कि सोडा अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा पीते हैं तो उसको भी आपको अवॉइड करना है, क्योंकि सॉफ्ट ड्रिंक में भी बहुत सारे अमाउंट में केमिकल्स या फिर प्रिजर्वेटिव या फिर कैफीन होता है जो कि आपके शिशु के लिए बहुत ही खतरनाक है। अगर आपको पहले तिमाही में स्पॉटिंग या फिर ब्लीडिंग का हिस्ट्री है तो आपको पहले तिमाही में यानी कि Pregnancy के शुरुआती दिनों में सेक्स को अवॉइड करना है, क्योंकि अगर आप सेक्स करते हैं तो स्पॉटिंग या फिर ब्लीडिंग ये भी हो सकता है और आपका मिसकैरेज होने का भी चांसेस रहता है। तो आप पहले तिमाही में सेक्स को बिल्कुल भी अवॉइड करें। और जो सब बात का आपको अवॉइड करना है वो है कि अगर आप चाइनीज़ ज़्यादा पसंद करते हैं और Pregnancy से पहले आप चाइनीज़ बहुत ज़्यादा अमाउंट में खाते थे, अभी आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है, क्योंकि चाइनीज़ फूड में अजीनोमोटो नाम का एक केमिकल होता है जो कि आपके शिशु के लिए बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है। ये केमिकल बहुत ही ख़तरनाक होते हैं आपके लिए और आपके गर्भस्थ शिशु के लिए। इसके अलावा आपको बासी फूड बिल्कुल भी नहीं खाना है। जो भी खाना आप खाते हैं freshly cooked, fresh vegetable, fresh fruits, ये सब खाना चाहिए। Pregnancy में आपको बिल्कुल भी उपवास नहीं रहना चाहिए, हर दो घंटे में कुछ ना कुछ खाना चाहिए। अपने आप को हाइड्रेट रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा पानी लिक्विड पीजिए, जूस या फिर नारियल पानी ये सब भी पी सकते हैं। ये सब लेने से आपका बच्चे को सफिशिएंट अमाउंट में ऑक्सीजन मिलेगा और उसका ग्रोथ भी अच्छे से होते रहेगा। और एक चीज़ का आपको बिल्कुल भी ध्यान रखना है और जो कि बहुत सारे कपल्स mistakes करते हैं या फिर बहुत सारे गर्भवती महिलाएं ये mistakes करते हैं कि वो जो डॉक्टर्स के दिया हुए सप्लीमेंट्स या फिर मेडिसिन्स नहीं लेते हैं, टाइम पर बिल्कुल भी नहीं लेते, और वो शिकायत करते हैं कि हम लोग तो खाना खा रहे हैं सफिशिएंट अमाउंट में, तो हमको ये सब सप्लीमेंट्स का क्या ज़रूरत है। देखिए फ्रेंड्स, ये Pregnancy में आपका जो न्यूट्रिएंट्स या फिर जितने भी रिक्वायरमेंट होता है वो डबल हो जाता है। आपको उतना ज़्यादा अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स या फिर खाने से नहीं मिल पाता है, इसीलिए आपको सप्लीमेंट्स जैसे कि फॉलिक एसिड या फिर आयरन या फिर कैल्शियम जो सब डॉक्टर रेकमेंड करते हैं उसको बिल्कुल भी टाइम पर लेना चाहिए। सो, ये सब जो चीज़ें हैं और ये सब जो सावधानियाँ हैं जनरली आपको डॉक्टर फर्स्ट विजिट में ही बता देंगे। सो, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये सब mistakes आप Pregnancy में बिल्कुल भी नहीं करेंगे। Pregnancy एक छोटा सा जर्नी होता है नौ महीने का। जितने भी सारे बैड हैबिट्स है और जितने भी सारे फूड हैबिट्स है आप उसको चेंज कर लीजिए ताकि नौ महीने के बाद आपके हाथ में एक स्वस्थ शिशु आ सके। तो कैसा लगा है आपको वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ दूसरों के साथ शेयर भी कीजिएगा। सो और एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ और जाते जाते Anuradha Care चैनल को सब्सक्राइब करने को बिल्कुल भी मत भूलिएगा।